Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम Shraddha Gallery है, तो प्लीज़ मेरा वीडियो पूरा देखिए। रेसिपी बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बनने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, आज मैंने paneer kolhapuri बनाया है। घर के कुछ खास मसालों से ही ये पनीर कोल्हापुरी की सब्ज़ी बनती है। बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बनी है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इसमें कुछ खास मसाले भी मैं बताऊंगी जो इस सब्जी को बहुत ही बेहतरीन और इतना डिलीशियस स्वाद देने वाले हैं। तो रेसिपी को ज़रूर लाइक करिएगा फ्रेंड्स, और चैनल को मेरे सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के अच्छे रेड कलर में पके हुए टमाटर लिए हैं और 10 से 12 मैंने काजू लिया है और 2-3 हरी मिर्ची मैंने यहाँ पे लिया है। तो इन सारी चीज़ों को मैं बहुत अच्छी तरह से फाइन पेस्ट बनाऊंगी। तो आपको ना बिना पानी डाले ही अच्छे से इसको पीस लेना है, क्योंकि टमाटर में भी ऑलरेडी पानी रहता है और हम काजू डालेंगे तो काजू से ना जो ग्रेवी बनेगी वो थिक बनेगी और एक अच्छा सा रिचनेस आएगा सब्जी को हमारे। चलिए अभी पनीर कोल्हापुरी को और एक ड्राई मसाला बनाते हैं। तो उसके लिए पैन लेना है, उसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाला है और एक से डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे सौंफ डाला है और दो चम्मच मैं यहाँ पे तिल डालूंगी। और फिर मैंने यहाँ पे तीन छोटी इलायची है उसको डाला है, एक बड़ा दालचीनी का टुकड़ा है, दो लौंग डालेंगे और दो से तीन मैंने यहाँ पे सूखी लाल मिर्च उसको डाला है। तो अभी ना मैं एक बड़ी इलायची है तो उसका ना ऊपर का छिलटा हटा दूंगी और अंदर की बीजे को डालेंगे यहाँ पे। तो हमको अच्छे से अभी थोड़ा सा इनको रोस्ट करना है। फिर एक से दो मिनट रोस्ट करने के बाद में यहाँ, यहाँ पे मैंने आधा कटोरी कोकोनट क्रस्ट, जिसको हम मराठी में खोबरा किस कहते हैं, उसको डाली हूँ। अभी ना बहुत अच्छी तरह से मैंने रोस्ट कर लिया है। रोस्ट करने के बाद मैं ठंडा भी कर लिया है मैंने, और उसको हम इतना अच्छे से ऐसा पाउडर बनाएंगे, दरदरा बिल्कुल नहीं रखना है। मैंने ड्राई ऐसा पाउडर बनाया है। तो चलिए अभी पनीर कोल्हापुरी का तड़का लगाते हैं। ऑयल बहुत अच्छी तरह से गर्म हो गया है। फिर मैंने एक चम्मच यहाँ पे घी डाला है। घी ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, पर मुझे अच्छा लगता है। फिर मैंने थोड़ा सा जीरा डाला है और जो हमने ग्रेवी बनाए थे टमाटर और काजू की, तो उसको आपको ना यहाँ पे कंटिन्यू एक मिनट चलाना है, क्योंकि जो काजू डाले हैं उसकी वजह से क्या है वो चिपकता है, ग्रेवी चिपक जाएगी, इसलिए हमको कंटिन्यू चलाना है। फिर मैंने गरम मसाला जो हमने पीसे थे उसको डाल दीजिए, अच्छे से मिलाना है और इस मसाले को बहुत अच्छी तरह से आपको एक से दो मिनट पकाना है। फिर हम अच्छा स्वाद और फ्लेवर के लिए अदरक लहसुन का पेस्ट यहाँ पे डालेंगे, अच्छे से मिला देंगे। तो चलिए अभी कुछ पाउडर मसाले ऐड करते हैं। हल्दी डालेंगे, हल्दी से बहुत अच्छा कलर आएगा। मिर्ची और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, क्योंकि ऑलरेडी मैंने सूखी लाल मिर्च को भी यहाँ पे पीसा है। तो देखिए मसाले को अच्छे से मिलाना है अभी हमको। और मैंने इस मसाले को कम से कम तीन या चार मिनट बहुत अच्छी तरह से पकाया है। तो देखिए मसाले का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है, ऑयल भी रिलीज़ हो गया है, मसाला पूरा अच्छे तरह से पक गया है। जितना हम मसाला अच्छे से पकाएंगे हमारा ग्रेवी का कलर और ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। मैंने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर है डाला है और कम से कम 300 ग्राम पनीर है। तो पनीर के जो क्यूब्स है, ये पीस है, आप अपने हिसाब से बड़े छोटे रख सकते हैं। पनीर डालकर मैंने बहुत अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स कर लिया है। अब मैं यहाँ पे आधा ग्लास से भी कम पानी डालूँगी, क्योंकि क्या है पनीर कोल्हापुरी में ज़्यादा पानी अच्छा नहीं लगता, वो मसाले के साथ में ही ये पनीर खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस बात का भी ध्यान रखना है। फिर हम ढक्कन लगा देंगे और बस एक मिनट ही हमको इस पनीर कोल्हापुरी को पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो लीजिए बन गई पनीर कोल्हापुरी की सब्जी। और लास्ट में हम यहाँ पे धनिया पत्ता डालेंगे। आपके घर में कसूरी मेथी है तो उसको भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं थी। तो इस तरह से मैंने पनीर कोल्हापुरी बनाया है फ्रेंड्स। बहुत ही मेहनत और बहुत ही प्यार से पूरे मन से मैंने इस पनीर कोल्हापुरी को बनाया है। तो आप भी इस तरह से पनीर कोल्हापुरी अपने घर में बनाइए। अब आपको होटल में जाकर खाने की कोई आवश्यकता है नहीं, क्योंकि घर के कुछ खास मसालों के साथ में ही हम इतनी डिलीशियस, टेस्टी और हेल्दी सब्जी अपने घर में बना सकते हैं। तो फटाफट से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good.